Hello friends, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है राहुल जान इंशौरेंस गूरूब So friends, आज मैं आपको बताने वाला हूँ, ऐसे प्रोडेक्ट के बारे में जिसमें आपकी बहुत जादा रिक्वार्मेंट्स आ रही थी आप में से बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं, मुझे मैसेज करते हैं Even बहुत सारे कुछ ऐसे क्लाइंट्स भी हैं, जो कि मुझे जानना चाते हैं कि नीवा भूपा का जो रिएशॉर प्लैन है, मार्कीट में आज की रेट में इतना ज्यादा डिमांडिंग क्यों है ऐसे क्या फीचर्स हैं, जो कि आज की रेट में कस्टमर को वो लेने के लिए मजबूर कर रहे हैं और USP क्या है इस प्रोडेक्स के अंदर, तो फ्रेंट्स हम जानेंगे कि इस प्रोडेक्ट की complete analysis, मतलब की complete plan के details तो इसके लिए मैं आपको अपनी screen की ओपर ले जाऊँगा और आपको complete information दोगा इस प्रोडेक्ट के बारे में तो मैं आपको valuable content दे सेगो, जिसे कि आप अपने insurance advisory business को finally grow कर पाएं और अगर अपने business के अंदर एक नया next level चाहते हैं, तो मैं आपके लिए आगे आने वाली videos के अंदर बहुत सारे नए-ने content लेकर आने वाला हूँ जैसे कि fire insurance, property insurance, marine insurance and और भी बहुत सारे products इवन आप लोग जानना चाहते हैं कि director insurance क्या होता है, आप लोग जानना चाहते हैं कि event insurance क्या होता है तो ये सारे topics, इवन आपको market में, इवन YouTube channel पे शायद बहुत कम लोग शायद अभी तक कोई provide नहीं भी कर रहा होगा बट मैं आपको बता जाता हूँ कि आपको हमारे channel के माध्यम से इन सारे चीजों के बारे में, इन सारे topics के बारे में भी update मिलने वाली है आपने अभी तक चैनल subscribe नहीं करा, तो जली से subscribe कर जीए, bell icon को press कर दीए, जिसे कि इस तरीके को content आपसे miss ना हो जाए अगर आप insurance industry के अंदर धमाका मचाना चाता है, boom करना चाता है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये सारी चीजे सीखने के बाद आपको valuable content लेने के बाद आपको बहुत ज़दा knowledge मिलेगी and finally आप customer को कही ना कहीं, एक next level तक की knowledge आप deliver कर पाएंगे So friends, start करते हैं और जानते हैं कि NIVA VUPA का जो plan है वो किस तरीके से काम करता है So friends, चलते हैं अपनी screen के उपर जानते हैं कि NIVA VUPA का resource plan कैसे काम करता है तो सबसे पहले बात करेंगे निगो भूपा के plan की, तो सबसे पहले आपको समझना है कि यह जो plan है, यह आपको unlimited registration का benefit देता है, अब unlimited registration का benefit यहाँ पर किस तरीक से मिलेगा और क्या होगा, वो हम बाद में सिखेंगे, बट सबसे पहले मैं आपको यह समझा देता हूँ, कि यहा यहाँ पर आपको समझता है कि यहाँ पर unlimited registration मिलता है, एक साल में अगर आपको 10 बार claim लेने की ज़रोत है, तो 10 बार भी claim मिल जाएगा, and दूसरी चीज़, यह आपका जो trigger करता है, वो first claim के बाद automatically trigger कर जाएगा, मतलब कि ऐसा नहीं है कि आपका जब basic summisshoot खतम हो जाता है, तब आपको दूसरी बार यहाँ पर पूरा 10 लाग रुपे का policy है, तो 10 लाग रुपे का policy का summisshoot खतम हो जाएगा, तो आपको दुबारा restoration benefit मिलेगा, reassure benefit मिलेगा, ऐसा नहीं है, आपको अगर आपका 5 लाग का claim है, और आपको दुबारा पैसे की ज़रोत है, दुबारा risk cover क की ज़रोत है, 10 लाग का जो restoration benefit है, वो आपको trigger कर जाता है, तो यहाँ पर आपको reassure benefit unlimited time मिल रहा है, दूसरी चीज़ इसके अंदर यह है कि first claim से आपका यह automatically trigger कर जाता है, यहाँ पर आपको basic summisshoot को exhaust करने की ज़रोत नहीं है, दूसरी चीज़ हम बात करेंगे booster benefit जो कि आपका 2X तक हो जाता है, मतलब कि यहाँ पर इसके हम बात करें, no claim bonus की, अगर आपने मालीजे 10 लाग रुपे का insurance plan लिया है, आपने first year claim नहीं लिया, तो आपको यह 50% से increase हो जाएगा, and second year again यह 50% से increase हो जाएगा, तो यह आपका 3 साल के अंदर, लगवजा अगर मैं बात करूँ, तो 3 साल के अंदर यह आपका double benefit देगा, 2X तक का benefit देगा, अगर आप 20 लाग की policy ले रहे हैं, तो 40 लाग का benefit होगा, 50 लाग की policy ले रहे हैं, तो 1 करोड का benefit आपको इस plan के अंदर मिल जाता है, बात करते हैं health check-up की, अब आप समझे हैं कि market में शायद बहुत कम plan ऐसे होंगे जो आपको day 1 से routine health check-up का benefit देते हैं, जिसको हम preventive health check-up भी बोलते हैं, बट यहाँ पर आप देख रहे हैं कि health insurance जो plan है, नीव वह का, जो आपका reassure plan है, वो आपको day 1 से आपको health check-up का benefit दे रहे हैं, तो friend, यहाँ पर आपको समझना है कि किस तरीके से आपको ये plan का benefit आपको म बिल जाता है, बात करेंगे next feature के जिसको हम बोलते है safeguard features, अगर आप बात करें, बहुत सरे insurance plan market में ऐसे भी available हैं, जो कि आपको consumable benefits नहीं देते हैं, consumable का मतलब है कि आपके gloves, sanitizer, PP kits, इस तरीके कि जो आपके consumable items होती है, वो आपके insurance plan के अंदर cover नहीं होता है, बट अगर आप लेना चाहते हैं, तो यह optional benefit है इस plan के अंदर, और आप इस plan को लेने के बाद, इस feature को लेने के बाद, आपको लगबख 100% का claim आपको यहाँ पर मिल जाता है, because आपके इसके अंदर PP kits, sanitizer, gloves, वगरा सब कुछ cover किया जाता है, दूसरा हैं पर बात करेंगे, इसके USPs के अंदर, कि अगर मालीजी आप daily count करते हैं, मतलब कि 10,000 step daily walk करते हैं, तो लगबख 7 km का daily का आपका walk रहता है, तो company renewal के time पे up to 30% तक आपको discount देती है, जो कि आपके premium से discount होगा, let's suppose आपने 10,000 का premium पे किया, और आपने 7 km per day चला, और अपने 365 दिन तक आपने यह किया, तो आपको लग को समझना है कि claim settlement कितने time के अंदर हो जाता है, जिसको हम बोलता है turn around time, तो यहाँ पर आपको समझना है कि 30 minutes का claim processing इसका company का मिल जाता है, अलब market में बहुत सारे options हैं, जो कि आपको 2 घंटे में, 1 घंटे में, 4 घंटे में commitment करते हैं, अगर हम कोई company ऐसी बात करें, तो even आज क 30 minutes के अंदर claim settlement करके देते हैं, because यहाँ पर आपको समझना है कि जो नीववूपा की team है claim settlement के लिए, वो इनकी in-house team है, किसी third party से ये approval नहीं लेते हैं, किसी third party को अपना कोई भी process या कोई भी claim settlement process को outsource नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो इनकी team है, वो खुदी अपना claim settlement करत है, तो friends, आपको समझना है कि इस product के अंदर क्या-क्या USBs हैं, जो कि customer के लिए कही न कही fruitful हो सकते हैं, और इसलिए आज की date में product जादा से जादा sell होता है, तो अब हम बात करेंगे इसके कुछ और features की, कुछ और benefits की, तो सबसे पहले मैं इस plan के जो features हैं, वो यहाँ पर मैं skip कर रहा हूं, just because कि, यहाँ पर जो last page है, जो इनका product का table है, उसी के अंदर सब कुछ mention किया हुए, तो मैं आपको भही से समझा रहा हूं, यहाँ पर आपको समझना है कि यह product जो है, तीन लाग से लेकर, एक करोड के समिशोड तक available है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तीन ला कि अगर आप 10 लाग की policy ले रहे हैं, तो 10 लाग तक क्या के चीज़े कवर हैं, यहाँ आपने 20 लाग की policy लिया, तो 20 लाग तक क्या के चीज़े कवर हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे inpatient care की, मतलब कि जब भी हम hospital में admit होते हैं, तो हमें कहीं न कहीं inpatient के लेते हैं, अगर आप ICU के अंदर जाके room लेते हैं या treatment लेते हैं, तो आपको 2% of the submission policy का आपको benefit मिलता है, बट आप देखे हैं कि अगर मान लेजे आपने 5 लाग रुपे की policy लिया और 1% का capping लगा हुआ है, तो आपको 5000 पे per day का ही room मिलेगा, इससे जाधा का room नहीं मिलेग अगर इससे जाधा का room लेना जाते हैं, तो आप अपनी pocket से पे करके जा सकते हैं, बट इवन महाँ पर आपको एक limit मिल जाती है, capping मिल जाती है, तो इससे जाधा का room नहीं मिल सकता, बट यहाँ पर निवा भूपा के अंदर आप देख रहे हैं, यहाँ पर no room rent capping है, आप आप चाहिए deluxe room ले लिजे, आप चाहिए super deluxe room ले लिजे, इवन आप suit room भी लेना जाता हैं, तो यहाँ पर आप ले सकता हैं, तो निवा भूपा वाले product के अंदर आपको सबसे main चीज़ यहाँ पर इस चीज़ का benefit मिल जाता है, कि आप no room rent capping के साथ policies को ले सकते हैं, नेक इसे treatment जो की 24 गंटे से कम में हो जाते हैं, जैसे कि example में आपको दे जाता हूँ, हर्निया का operation हो सकता है, कैटरेक्ट का operation हो सकता है, आपका stone का operation हो सकता है, जिसमें 2-3 गंटे का treatment है, और उसके बाद आप घर जा सकते हैं, तो ऐसे treatment आपके day care के अंदर आप हैं, और वो सारे कि सारे treatment insurance company यहाँ पर cover करती है, तो आपको समझना है कि day care treatment के अंदर क्या क्या चीज़े आती हैं, तो वो मैंने आपको बताया, इसके बाद बात करेंगे alternative treatments, alternative treatments का मतलब होता है, जिसको हम I use treatment बोलते है, आयरवेदिक, युनानी, सिंधा, होमोपैतिक, तो यहाँ पर आपको summer short तक का benefit मिल जाता है, अगर किसी भी चीज़ का benefit लेना चाता है, किसी भी चीज़ का आप claim लेना चाता है, तो यहाँ पर I use treatment का benefit आपको इस policy के अंदर मिल जाता है, बात करेंगे home care treatment की, अब घर पे रहकर आप treatment लेना चाता है, या फिर हम इसको दूसरी तरीके से बताएं तो इसको हम बोलता है, domicory treatment, बलब कि आप घर पर है कर treatment लेना चाता है, अब इसके लिए company ले कुछ conditions लगाई हो तो मैं आपको explain करता हूँ, जैसे कि यहाँ पर होता है कि आप domicory treatment लेना चाता है, तो यहाँ पर अगर patient की situation बहुत जादा critical है, या फिर hospital में bad की availability नहीं है, तो दोनों केस के अंदर हम घर पर treatment ले सकते हैं, अगेन यहाँ पर doctor recommendation होना चाहिए, और तीन दिन से ज़्यादा का treatment आपके घर पर होना चाहिए, तभी आपको इसका benefit मिलता है, यहाँ पर भी अगर आप 10 लग की policy ले रहे हैं, तो आपके समिशोड तक का domicory benefit आपको मिल ज जाता है, तो यहाँ पर अगर आप जितना ज्यादा समिशोड लेंगे, उतना ज्यादा benefit होता है, उतना ज्यादा आप यहाँ पर insurance company से claim ले सकते हैं, in case of medical emergency, आपको नहीं पता कि कितना खर्चा हो सकता है, कितना medical expense हो सकता है, तो friends यहाँ पर हम next point की बात करेंगे, living organ donor transplant, मतल अगर आपका कोई भी organ खराब हो जाता है, normally हम यह समझते हैं, कि किसी अच्छे hospital में 5 लाग से लेके, 25-30 लाग तक का यहाँ पर expense आता है, अगर आपके पास policy ही, अगर छोटे समिशोड की होगी, तो उसका benefit फिर आपको उतने limit तक मिल पाएगा, उससे जादा नहीं मिल पा है, कि जब भी हम hospital में admit होते है, 24 गंटे के लिए treatment लेते हैं, तो उससे पहले के कुछ expenses होते हैं, और उसके बाद के कुछ expenses होते हैं, जिसको हम pre-hospitalization and post-hospitalization expenses बोलते हैं, अब यह जो expenses है, इनको हम reimbursement में claim कर सकते हैं, अब इसके अंदर क्या-क्या चीज़े cover हैं, आपको स लेते हैं, तो आपके जो pharmacy के bills हैं, वो भी हाप रिंबर्स हो जाते हैं, जो आपके medicines हैं, वो भी reimbursement हो जाती है, तीसरा अगर कोई भी doctor आपको recommend करता है कि यह reports करा लिजिए, आपको x-ray कराना चाहिए, यह MRI कराना चाहिए, तो वो सारे reports यह blood test वगरा के जो reports होते हैं, वो भ इसके लिए अगर hospital में admit हुए हैं, तभी आपको pre and post hospitalization का जो expenses है claim करने को option मिल जाता है, वालब कि otherwise आप अगर hospital में admit नहीं हो रहे हैं, और घर बे रहके treatment ले रहे हैं, तो आपको यह benefits नहीं मिलेंगे, तो सबसे main चीज होती है insurance plan की 24 घंटे hospitalization होना, उसके बाद ही आप सारी चीजों का benefit avail कर सकते हैं, तो यह होता है हमारा medic claim policy के अंदर जो base feature होता है, अब हम बात करेंगे reassure benefit, जो की इस plan का नाम है, और हम लोग जान रहे हैं कि आज की date में निवा भूपा reassure plan सबसे ज़्यादा क्यों भीख रहा है, तो उसके बारे में बात करेंगे, जिसको मैंने है भी था, कि unlimited restoration, friends हो सकता है कि थोड़ी सी video lengthy हो जाए, बट मैं आपको बोल रहा हूं कि जब भी आप client के बास बैठे हैं, तो incomplete information मत दीजेगा, तो आप जादा से जादा या complete information लेना चाहते हैं, तो इस video को पूरा देखेगा, तो मैं बात कर रहा था, reassure benefit की, कि यहाँ पर unlimited unlimited जो plan है, यहाँ पर unlimited जो restoration benefit है, वो कैसे काम करता है, तो यहाँ पर अगर आप 10 लाग का policy ले रहे हैं, और 10 लाग रुपे का आपका सामेशोड मालेजे कोई medical emergency आ गई, और 3 से 4 महीने के अंदर वो खतम हो जाता है, अब मालके चलिए 3 महीने बाद आपका 10 लाग खतम हो गय तो 10 लाग रुपे का benefit आपको दुबारा से मिल जाएगा, यहाँ पर company कहती है कि आप same बिमारी के उपर और same person भी इसको avail कर सकता है, हाला कि बहुत सारे insurance companies में ऐसा है कि आप same benefits या same person को आप benefit नहीं दे सकते है, same disease के लिए इसका benefit नहीं दे सकते है, बट निवा भूपा के अ पर एक ची समझना है, जो कि एक disclaimer के रूपे में आपको समझा रहा हूँ, कि आपका अगर claim 12 लाग आ गया या 15 लाग आ गया, तो maximum जो capping है, maximum जो limit है, वो आपका basic sum assured के उपर है, जितने का आपने insurance plan लिया है, अगर आप 10 लाग का insurance plan चूज करें तो 10 लाग से ज़ादा का claim न ले सकते हैं, बट यहाँ पर उससे ज़ादा का sum assured का claim लेना चाहते है, तो वो नहीं मिले है, तो make sure आप ज़ादा से ज़ादा या बड़े से बड़ा sum assured चूज कीज़े, जिससे की आपको benefit मिल जाए, तो next यहाँ पर हम बात करेंगे booster benefit, booster benefit का मतलब होता है, जिसको हम बहुत 10 लाग से अगले साल 50% increase हो जाएगी, तो 15 लाग हो जाएगी, अगर मैंने second year भी claim नहीं लिया, तो third year पे जब मैं premium दूँगा company को, तो उसके बाद मेरी policy का जो benefit है, वो 50% और increase हो जाएगा, मतलब कि 15 लाग से 20 लाग हो जाएगा, तो यह आपका 50% increase होता है first year में, 50% increase होता ह second year में, तो आपका यह total 2X हो जाता है अगले 3 सालों के अंदर, तो आप सोचे कि अगर मैं 50 लाग रुपे की insurance claim ले रहा हूँ, policy ले रहा हूँ, तो 50 लाग की policy अगले साल 75 लाग हो जाएगी, और 75 लाग के बाद सीधा 1 करोड जाएगी, अब 3 साल मैंने policy चलाया, और 3 साल के benefit है, वो किस सरीके से काम करता है, हाँ, यहाँ पर एक चीज़ और है, कि अगर मान लिजिए, मैं 3 साल के बाद, जब भी मेरा sum issue 10 लाग से 20 लाग हो गया, या 50 लाग से 1 करोड हो गया, और अगले साल मेरे को claim की जरूरत पढ़ती है, या पैसा लेने की जरूरत पढ़ती है, हम आपका premium कम जादा नहीं कर रहें, जैसा कि motor insurance में होता है, बट आपके जो risk cover है, आपका जो benefit है, उसमें हम आपको कम जादा का benefit कर देंगे, तो यहाँ पर आपको समझना है, कि no claim bonus कैसे काम करता है, 50% increase होगा, फिर 50% increase होगा, डबल होगा, बट अगर आपका claim आए 50% decrease होग तो यहाँ पर आपको समझना है, 50% increase होगा, और maximum 2x तक जाएगा, बड़ा simple है, आप एक बार समझना चाहते हैं, या कुछ question है, तो comment section पर पोच सकते हैं, मेरको कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको guide कर दूना, आपको help कर दूना, इसके बाद बात करेंगे health check-up की, यहाँ पर यहाँ पर health insurance का, जो preventive health check-ups होते हैं, उसका benefit मिल जाता है, यहाँ पर एक लाग के उपर 500 रुपे का आपको health check-up का benefit मिलता है, जैसा कि आप screen के उपर भी देख पा रहे हैं, और अगर आप individual policy ले रहे हैं, तो maximum आपका 5000 तक का benefit होगा, अगर आप family floater policy ले रहे हैं, तो 10,000 त policy ले रहे हैं, तो आपको मैंने बताया था कि एक लाग पे 500 है, तो आपका 5000 तक का benefit होगा, इसे जादा नहीं होगा, बट अगर आप family floater में ले रहे हैं, और 20 लाग रुपे की policy ले रहे हैं, तो आपका maximum यहाँ पर 10,000 तक का आपको benefit मिल जाता है, तो friends यहाँ पर आपको सम के लिए, तो आपको यहाँ पर 30% तक का renewal benefit मिल जाता है, तो friends यहाँ पर एक बहुत अच्छा feature कमपनी दे रही है, कि आप daily walk कीजिए, जिससे कि आप healthy रहे हैं, तो company को यहाँ पर आपको discount देते हैं, बहुत अच्छा लग रहा है कि 30% तक का हम आपको renewal पे discount दे दे देंगे, because आप daily walk कर रहे हैं, तो आप healthy रहेंगे, आपको कोई disease नहीं होगी, तो इस base पर company आपको renewal दे रहे हैं, यहाँ पर आपको समझना है modern treatment, अब modern treatment जो आपको benefit मिल रहा है, वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहेगा कि आपको 1 lakh रुपीज तक का robotic surgeries है, मतलब कि अगर आपको कोई robotic surgery करानी है, तो आप चाहे 10 lakh का plan लेज़े, चाहे 5 lakh का लेज़े, चाहे 50 lakh का लेज़े, आपको जो limit दी गई है, वो 1 lakh तक दी गई है, इवन बहुत सारी insurance company में तो robotic surgery अभी तक cover भी नहीं है, यहाँ पर cover है, 1 lakh की limit तक के लिए, ठीक है, next बात करेंगे second medical opinion, आप मा लेज़े, आपको insurance plan लेने के बाद, आपको कोई critical illness हो जाते है, कोई जानलेवा बिमारी हो जाती है, और जिसके लिए आपने किसी डॉक्टर को दिखाया होगा, उसको 5,000-10,000 पे fees pay किया होगा, और आपको लगता है कि आप जो उनने opinion दिया है, जो उन्होंने suggestion दिया है, अपने treatment के लिए, वो up to the mark नहीं है, वो ठीक नहीं है, तो आप क्या चाहोगे, कि मैं किसी expert doctor से किसी दूसरे doctor के पास जाके opinion ले लो, तो यहाँ पर आप दूसरे doctor के पास जाएंगे, again आपको 5,000-10,000 पे करना होगा, तो यहाँ पर company facility ये दे रही है, कि आप जो company के expert doctor है, जो pen India का panel है, उनके panels के पास आप जा सकते हो, उस particular disease के बारे में company से consult कर सकते हो, तो यह second medical opinion आपको उपर मिल जाता है, in case of critical illness, तो यह साल में एक बार free होता है, और इसके लिए कुछ भी pay करना ही ज़रूत नहीं है, अगर आपको इसका claim या benefit लेना है, तो आपके जितने भी document से scan करके company को mail कर सकते हैं, तो company आपको इसके बारे में guide कर सकते हैं, कि आपका second opinion क्या रह सकता है, तो इसका benefit बहुत simple है, आप documents scan करके company को वह आपको guide कर देंगे, emergency ambulance, अब friends, मैं आपको यहाँ पर यह बता रहा था, कि यह जो features हैं, इसी तरीके से काम करते हैं, अगर आप किस क्लाइंट के साथ share करना चाहते हैं, तो इसी तरीके से one to one यह सारे features आपको बताने होता है, हलाकि आप अगर कोई incomplete information देंगे, तो आपको लगेगा कि यह क्लाइंट को अगर कुछ चीज मिस हो गई, तो client का decision हो सकता है, delay हो जाए या बाद में ले, तो make sure कि इस video को जरूर द सकते हैं, जिसे की आप client को proper दरीकी से समझा आपा है, step by step, और कोई भी चीज आप से miss ना हो जाए, तो आपको मैं बता रहा था, emergency ambulance के लिए, तो यहाँ पर अगर कोई भी road ambulance की जरूरत पढ़ती है, कोई emergency case के अंदर, तो 2000 रुपीस पर hospitalization का claim यहाँ पर company को, customer को मिल जाता ह company की द्वारा, ठीक है, तो यहाँ पर आपको समझना है, road ambulance की जो limit है, 2000 रुपीस पर hospitalization है, साल में तीन बर जरूरत है, तीन बर मिलेगा, दस बर जरूरत है, दस बर मिलेगा, इसके बाद बात करेंगे air ambulance की, अब यहाँ पर मालीजी आप किसी heli station पर गए है, कोई medical emergency आ जात है, अगर किसी ऐसे hospital में जा रहे है, जहाँ पर reimbursement की facility है, बतलब की cashless नहीं है, तो आपको air ambulance का 0.500 रुपी तक का पर coverage यहाँ पर मिल जाता है, यहाँ पर आपको समझना है, shared accommodation का benefit, अब मालीजे, आपको company कहते हैं, कि आप single room के लिए eligible है, बट कभी-कभी ऐसा होता है, कि कि इस hospital में गया, जिस hospital में treatment के लिए गया, उस hospital में single bed available नहीं है, तो वो आपसे बोलेंगे कि आप dual sharing ले लिजे, या twin sharing वाला जो आपका room है, वो ले लिजे, तो उस case में आपके पास अगर option नहीं है, तो यहाँ पर insurance company का पैसा बसता है, और insurance company कही ना कहीं customer के साथ share करती है, इ और अगर आपकी policy 15 लाग या 15 लाग से ज़्यादा की है, तो 1000 पे per day का benefit मिलेगा, maximum 6000 का benefit मिलेगा, तो यहाँ पर आपको समझना है, shared accommodation का benefit आपको मिल जाता है, अब अभी तक जो मैंने features बता हैं, अभी तक जो मैंने features, options बता हैं, यह सारे features company के inbuilt features हैं, मतलब कि inbuilt benefits हैं, जो क आप client को suggest कर सकते हैं, बता सकते हैं, अब जो मैं आपको तीन features के बारे में बताने वाला हूँ, वो है optional benefit, मतलब कि customer लेना चाहता है, तो आप उनको दे सकते हैं, नहीं लेना चाहता है, तो मत दीजेगा, it is not compulsory, right, तो optional benefit के अंदर सबसे पहले benefit आता है, जिसको हम बोलते है, safeguard benefit, अब safeguard के अंदर आपको समझता है, कि तीन again subheadings है, मतलब कि पहला है claim safeguard, मतलब कि अगर आपको non payable items, consumable items के लिए pay नहीं करना, तो आप safeguard ले सकते हैं, जिसमें मैंने बताया था, पिपिकेट्स, glove, sanitizer, आपका seizure हो गया, cotton हो गया, तो इस तरीकी के जो items होती है claim के time पर, तो वो सारी चीज़े normally plan के अंदर नहीं cover होती है, बट अगर आप safeguard लेते हैं, तो ये सारी चीज़े आपकी cover हो जाएंगे, दूसरा इसमें होता है booster benefit safeguard, अब मानलेजे आपने policy तो लिया, but policy में कभी-कभी ऐसा होता है कि insurance के साथ में, या medical emergency में मेरा claim आया, लेकिन वो 50,000 से कम मानलेजे 30,000, 35,000, 40,000, लेकिन अगर मैंने claim लिया तो आपको मैंने बताया था कि no claim bonus reduce हो जाएगा, लेकिन आपने safeguard लिया तो आपका जो reduce जो समिशूड हो रहा था वो नहीं होगा, just because company कहती है कि आपको booster benefit safeguard का feature दिये जा रहा है, यहाँ पर लिखा है no impact on booster benefit if claim is policy year is 50,000, मतल benefit reduce हो जाएगा, जैसे कि मैंने आपको बता है, तो यहाँ पर आपको safeguard में दूसरा feature यह मिल जाता है, and safeguard के अंदर तीसरा feature मिलता है, जिसको हम बोलते है, some insured safeguard, मतलब कि आपका जो safeguard है, वो every year बढ़ता रहेगा, जो की company हाँ पर मान के चल रहे है, consumer price index, जिसको CPI index हम बोलते है तो यह link हो जाता है आपके basic समय शोर से, अब आप मान के चलिए कि आपने insurance plan लिया, अब यह चीज़ आपको भी पता है, मुझे भी पता है, कि daily की daily, बतलब कि every year आपका medical cost increase हो रहे है, just because of inflation, तो government ने एक standard मान लिया, insurance company ने एक standard मान लिया, कि आपका जैसे-जैसे inflation बढ़ रह आप से, वही same percentage से हम आपके insurance policy का coverage बढ़ाते रहेंगे, example, government ने बूला 6% inflation है, तो insurance company क्या करेगी, 10 लाग की policy में 6% का समय शोर इंक्रीज करतेगी every year, मतलब 6% इस साल, 6% अगले साल, 6% अगले साल, या कभी inflation 7% है, government का, तो 7%, तो इस तरीके से आपका basic समय शोर इंक्रीज हो हुआ, इसको हमने इसे लिए डाला है option को, कि हम inflation को beat कर सके, अपनी medical cost को beat कर सके, तो friends, ये तीन feature मिल जाते हैं, आपको safeguard के features के इंदर, तो यहाँ पर आपको दूसरा optional benefit मिलता है, जिसको हम बोलता है, hospital cash benefit, अब आप देखते हो कि कहीं पर customer कहता है कि मैं अगर hospital में admit होता हू तो मेरे साथ कोई ना कोई family member भी होता है, अब family member का कहीं ना कहीं income loss होता है, अगर कोई person job कर रहा है, कोई business में है, तो वो भी मेरे साथ as an attendant hospital में जा रहा है, बट कहीं ना कहीं मेरे को उसका benefit नहीं हो रहा है, हम दोनों लोगों को को income नहीं आ रही, income बंद हो गई, लेकिन उ एक्स्ट्रा hospital cash benefit मिल जाता है, इसके लिए हाला कि optional benefit जो भी आप लेंगे, safeguard हो गया, या hospital cash हो गया, personal accidental हो गया, इसके लिए आपको extra pay करना पड़ता है, लगभग 8% से लेके 12-15% है, तो वो vary करेगा age के उपर, और आपका क्यों, कौन सा option है, उसके उपर, तो यहाँ पर 7,5, लेके 15,000,000 का अगर मैं समयशोड लेता हूं, तो आपको 2000 पर पर दे का benefit मिल जाता है, hospital cash के अंदर, और अगर आप 15,000,000 से उपर की policy ले रहे हैं, समयशोड उससे जादा है, तो आपको 4000 पर पर दे का benefit यहाँ पर insurance company से मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको समझना है कि safe guard के स आपको hospital cash benefit का भी हाँ पर अच्छा कासा benefit है, अगर आप इसको avail करना चाहते हैं, तो add on लीजे और इसका benefit आप claim के time पर ले सकते हैं, last यहाँ पर optional benefit है, जिसको हम बोलेंगे personal accidental cover, अब insurance policies के अंदर, अगर आपका road accident हो जाता है, और उस case में miss happening होगी, या कोई भी ऐसा accident जिसके बाद आपकी miss happening हो जाती है, तो family को कोई भी additional benefit है, कोई भी चीज नहीं मिल पाती, as in compensation, तो यहाँ पर अगर आप मालेजे personal accidental cover लेते हैं, तो यहाँ पर insurance company five times of the basic summation, अगर आप 10 लाग की policy ले रहे हैं, तो maximum 5 गुना तक आपको insurance cover देते हैं, जो की personal accidental cover होगा, in case of miss happening, तो आपकी family को आपके nominee को पैसर मिल जाता है, और जो की यहाँ पर आपको एक करोड तक का मिलता है, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा, मालेजे आप 50 लाग रुपी की policy ले रहे हैं, तो यहाँ पर एक करोड का समयशोड maximum है, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा, लेकिन पहली वाली जो line तो उस हिसाब से 5 करोड बनता है, लेकिन यहाँ पर एक करोड से ज़्यादा नहीं मिलेगा, क्योंकि इसके उपर limit लगिये, maximum of once year, यहाँ पर आपको समझता है, कि personal accidental भी आपको एक additional feature है, अगर आप लेना चाहते हैं, तो ले सकते हैं, यह भी एक अच्छा feature company के साथ मिल जा है, customer को आप advice कर सकते हैं, अगर वो लेना चाहते हैं, तो ले सकते हैं, अब finally, अब हम यहाँ पर customer को जब भी इस सारी चीज़े समझाते हैं, customer को बताते हैं, कि sir आपका ये चीज़े cover है, customer को बता देंगे, कि sir ये भी मिलेगा, ये भी मिलेगा, ये भी मिलेगा, लेकिन customer के माइंड में एक चीज जलूर होती है, कि भाई मेरे को ये बताओ, कि चलो ये चीज कवर है, ये चीज कवर है, लेकिन क्या चीज कवर नहीं है, क्या चीज आप insurance policy में कवर नहीं करें, तो हम उसके उपर भी थोड़ा सा ध्यान डालते हैं, और मैं आपको बताता हूं, कि क्या चीज़े हैं, जो कि कुछ time के बाद कवर होती है, और क्या चीज ऐसी है, जो कभी भी insurance policy के अंदर कवर नहीं होती है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ waiting periods की and उनके exclusions की, तो यहाँ पर आपको समझना है, नॉर्मली तीन तरीके के waiting period होते हैं, अगर आप देखना चाहते हैं, तो मेरी screen की ओपर दिख जाएगा, आपको initial waiting period आपको मिलेगा, initial waiting period जो की 30 days का होता है, अब 30 days के अंदर आपका कोई भी medical emergency आजाता है, accept insurance में accidental cover, अलब की accidental injury है, जो की day 1 से cover है, उसके अलावा अगर कोई भी चीज होती है, तो 30 दिन के बाद से वो cover होती है, इसको हम बोलते है, initial waiting period, ठीक है, दूसरा option होता है हमारा जिसको हम बोल सकते है, specific waiting period, अब specific waiting period के अंदर जादातर insurance company के कुछ ऐसे disease होते है, कुछ ऐसे elements होते है, जो की आपको 2 साल के बाद ही मिलते हैं, जैसे कि आप अगस में देख सकते है, joint replacement है, cataract है, hernia है, आपका stone का treatment है, gastric problem है, तो इस तरीके की total 14-15 disease है, जो की आपको 2 साल के बाद ही मिलेगा, आप कभी भी insurance claim ले रहे हैं, कभी भी insurance policy ले रहे हैं, तो आपको 2 साल तक इन disease के लिए wait करना पड़ेगा, इसको हम बोलते है, specific waiting period, तो यहाँ पर आपको 2 साल तक wait करना है, अब third option आता है, जिसको हम बोलते है, pre-existing disease, मतलब कि आपको अगर कोई भी ऐसी problem है, जो कि आपने पहले कभी surgery किया है, या पहले कभी medicine लिया है, या पहले कभी आपने उसीज का treatment किया, या आप अभी कोई भी regular medicine ले रहे हैं, अब ऐसी disease listed नहीं है, कई पर भी लिखी नहीं है, बेट आपको समझना है कि customer को किसी भी customer को या अलग-अलग customer को अलग-अलग problem या अलग-अलग disease हो सकती है, तो जो भी problem है, जो भी disease है, इसको हम बोलेंगे pre-existing disease, अगर ऐसी कुछ problems है, तो ऐसी problems को हम policy लेते समय, अपने proposal form के अंदर या application form के अंदर डालेंगे, और उसके बाद company उन चीजों को, उन disease को तीन साल के बाद cover करती है, अब अगर वो critical situation है, कोई जान लेवा problem है, या कोई बहुत ज़ादा critical situation है, तो उस case में insurance company आपके premium के पर loading लगा सकती है, मतलब कि आपका insurance cover बढ़ा सकती है, इस case में आपका insurance company या तो आपका premium बढ़ा सकती है, या फिर insurance company उस particular बिमारी को आपकी insurance cover से हटा सकती है, मतलब कि exclude कर सकती है उस particular disease को, यहाँ पर तीन चीज़े मैंने बताई, या तो आपका approval हो जाएगा, आपका exclusion करके तीन साल के waiting period के साथ, या फिर insurance company उस problem के लिए आपको loading लगा सकती है, premium बढ़ा सकती है, या तीसरी चीज़ मैंने बताई कि company कह सकती है कि भई हम इस problem को जो आपने mention करी है, उस problem को cover नहीं करेंगे, उसके अलावा जो भी अगर कल को problem हो जाती है future में, तो उसको हम cover करेंगे, इसको हम बोलते है permanent exclusions, तो ऐसी disease को भी ऐसी problem को भी insurance company decision में ले सकती है, अगर ये decision advisor के हाथ में नहीं होता, आपको ये भी समझना है, ये decision कहीं न कहीं underwriter के हाथ में होता है, अगर in case customer आपको कोई ऐसी चीज़ बता रहा है और आपको उसके बारे पर नहीं बता, तो customer को बोल सकते हो कि आपका जो decision है, इस particular policy के लिए, वो customer का decision advisor के हाथ में नहीं है, company के हाथ में है, जो कि underwriter team उनको take care करती है, तो friends मैंने आपको बताया, तीन से जे, जो कि initial waiting period है, specific waiting period है, और तीसरी चीज़ जो की pre-existent disease के अंदर cover की जाते हैं, और जाधा तर insurance company तीन साल या चार साल में cover करती है, तो निवा भूपा में वो तीन साल के बाद cover हो जाते हैं, तो friends यह थे waiting periods, जिसको मैंने आपको complete information के रूप में बताया, अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे permanent exclusions, जो insurance company में कभी भी cover नहीं किये जाते हैं, तो यहाँ पर हम specifically निवा की बात कर रहें, तो निवा भूपा में reassure plan के अंदर क्या-क्या चीज़े cover नहीं है, तो चलिए समझते हैं, सबसे पहले बात करेंगे investigation, evaluation and OPD treatments, मतलब कि अगर मालेजे, आपने सिर्फ कोई reports करा हैं, जैसे x-ray करा है, MRI करा है, बट hospital में admit नहीं हुए, या आपको fever हुआ था, आपने doctor को दिखाया और उसके लिए hospital में admit नहीं हुए, आपने सिर्फ medicine ली और आप ठीक हो गए, बट hospital में admit नहीं हुए, तो इसको हम बोलता है, OPD treatment या फिर सिर्फ investigation आपने reports वगरा करा हैं, तो आप अगर ऐसे treatments ले रहे हैं और hospital में admit नहीं हो रहे हैं, तो insurance company कभी भी इन चीजों को cover नहीं करेगी, अलब particularly इस company के अंदर या इस product के अंदर आपको cover नहीं मिलेगा, दूसरा यहां पर बात करेंगे unproven treatment, unrecognized physician और hospital, आप किसी ऐसे hospital में जाते हैं, या ऐसे doctor के पास जाते हैं, जो की certified नहीं है, government registered नहीं है, तो ऐसे doctors के पास जाके treatment लेने से या ऐसे hospital में treatment लेने से आपको insurance का claim नहीं मिलेगा, right, breach of law, मतलब की conflict and disaster, अगमाले जे कोई ऐसी problem हो गई है, ठीक है, breach of law में जैसे कोई आपने law तोड़ दिया, या कोई आपकी लड़ाई हो गई है, या फिर आपने insurance claim के लिए आप apply करते हैं, तो आपको insurance claim नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर आपको समझना है कि insurance claim किस-किस condition में नहीं मिल रहा है, यहाँ पर आपको समझना है advanced sports activity, मालने चे आप paragliding कर रहे हैं, आप river rafting कर रहे और उसके बाद आपको कोई injury हो जाती है, तो आप अगर insurance claim के लिए जाते हैं, तो आपको इनका claim नहीं मिलेगा, इसके बाद बात करेंगे change of gender, change of gender treatment का आपको claim नहीं मिलेगा, plastic surgery का आपको treatment नहीं मिलेगा, sleep disorder का treatment नहीं मिलेगा, drugs या फिर addictive condition के अंदर आपको इभी चीज ले रहे हैं, तो आपको cover नहीं मिलेगा, dental treatment आपको इहां पर insurance company cover नहीं कर रही है, निवा भूपा, maternity expenses के related या infertility के related आपको कोई भी treatment नहीं मिलेगा, HIV AIDS से related आपको कोई भी treatment नहीं मिलेगा, and finally इसमें मैं geographical limit जो है आपकी इंडिया की है, उसके बीच में ही आप यहाँ पर treatment ले सकते हैं, इसके बाद last option यहाँ पर है कि self injury या फिर attempt to suicide, या फिर कोई भी disorder है, mental disorder है, तो आपको इन चीजों का भी claim insurance company नहीं देखी है, तो यहाँ पर मैंने बताया क्या-क्या चीजे insurance company cover नहीं कर रहे है, तो friends, यहाँ पर आपको समझना है, कि client को हम एक पहलू पर न रखें, customer को जब भी हम चीजे बता रहे हैं, तो क्या-क्या चीजे cover है, और क्या-क्या चीजे insurance company cover नहीं कर रही है, तो उसको हम complete information दे, बाकी customer का decision है, कि उसको insurance plan लेना है, नहीं लेना, हालाकि यह video बहुत लंबी हो गई है, छोड़ा सा आपको यहाँ पर मैंने बोला, कि बाकी information हो सकता है, कि आपको अगर दुबारा देखने ही जरू होते हैं, तो आप दुबारा देखें, हालाकि यह product का जो processure है, मैं आपको नीचे link पर भी दूँगा description के उपर, और मैं आपको यहाँ पर यह भी बता देता हूं friends, कि आप में से बहुत सारी advisors अभी सीख रहे हैं, बहुत learning mode पर है, knowledge लेना चाहते हैं, आप बहुत को सीखना चाहते हैं, तो हमारे channel के उपर आपको upcoming videos के इंदर बहु बताऊँगा कि किस तरीके से आप अपने insurance business को grow कर सकते हैं, क्या sales skills है, presentation skills क्या होती है, आपका क्या क्या चीज़े हैं, जिससे कि आप ultimately अपने business को grow कर सकते हैं, हाला कि बहुत सारे YouTubers आपको कोशिश कर रहे हैं, knowledge देने के लिए, educate करने के लिए, बट मेरे content के, या मेरे channel के उ वीडियोस होगी, जो आगे आने वाली series होगी, वो बहुत different होगी, जिसके अंदर fire insurance, property insurance, marine insurance, event insurance, event director insurance, ये सारी चीज़ों के बारे में भी हम बात करेंगे, तो friends, आप channel को subscribe कीजे, bell icon को press कीजे, and अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, तो जली से like कीजेगा, share कीजेगा, ज Thank you so much.